अटल जी का जो एक बहु आयामी वेक्तित्व था और विगत साथ दशकों तक उन्होंने भारत की राजनिती को प्रभावित किया, राजनिती के केंद्र बिंदु बने, अटल जी सबके सरुप्रिय राजनेता रहे, तो एक सरुजनिक सरुदलिय प्रार्थना सभा का आयोजन, 20 तारिकों शाम को, 4 बजे से 6 बजे, इंद्रा गांदी इंडोर स्टेडियम में जो केड़ी जादो सभागार है, वहाँ पर शाम को, 4 बजे से 6 बजे तक, सारुजनिक सरुदलिय प्रार्थना सभा, जिसमें सभी दलों के नेता उपस्तित रहेंगे, सामाजिक संगटनों के नेता उपस्तित रहेंगे, गणमानिय लोग भी उपस्तित रहेंगे, 23 तारिक को अटल जी का लखनव के साथ एक अटूट रिष्टा रहा है और उनका एक भावनात्मा पूरा संबंध करमभूमी का भी संबंध लखनव से रहा है 23 तारिक को लखनव में भी श्रद्धांगली सभा का आयोजन किया जाएगा 23 तारिक के उस कारिक्रम में घ्रह मंत्री शी राज्ञात सिंग जी उत्रप्रदेश के मुख्य मंत्री मान्ययोगी आदित्यनाज जी और मान्य अटल जी के परिजन भी उपस्थित रहेंगे इस अफसर पर उस दिन 23 तारिक को गोमती में भी अस्थि विश्रजन का कारिक्रम होगा मान्य अटल जी के परिजन उस कारिक्रम में उपस्थित रहेंगे देश की सो पवित्र नदियों में भी अलग-अलग स्थानों पे जो मान्य अटल जी के अस्थि विश्रजन का कारिक्रम रहेगा यहां से सभी प्रदेश मुख्यालों में अस्थि कलश पहुचेंगे और उसके बाद आने वाले समय में प्रदेश की योजनाओं के हिसाब से एक सूची आपको दी जाएगी उन सभी प्रमुक नदियों के किनारे इस्थित जो शहर है वहाँ पर इस कारिक्रम का आयोजन होगा देश की सभी राजदानियों में सारवदलिये सारजनिक सभाओं का आयोजन किया जाएगा सभी प्रदेशों से जो समाचार आ रहे हैं प्रदेश के राजदानिक केंद्रों में आगामी 10-15 दिनों में सभी राज्यों की राजधानियों में सारजनिक सरजलिय प्रार्तना सम्हाओं का आयोजन किया जाएगा और उसके बाद जिला मुख्याले और पंचायत समीतियों में भी इसका आयोजन किया जाएगा स्वर्गया अटल जी के जीवन रत पे उनका भारतिय राजनिती समाज में जो उनका एक अभूतपूर योगदान रहा है उनका जीवन रत पे जो उन्होंने इस देश को एक उनका जो एक बहुत भारी योगदान रहा है हमारी पार्टी से भी कई विधान सभा के स्पीकर और राज्य सरकारों द्वारा भी संपर करके उनका एक अधिकरत जीवन मांगा गया है उनके सारजनिक जीवन के योगदान के लिए विभिन इस्थानिय निकायों में जिला पंचायतों ने भी इस प्रकार का अधिकरत जीवन मांगा है और वो अपनी तरफ से एक प्रस्ताव अटल जी के परिवार को और सबको प्रेशित कर रहे हैं जो दिल्ली में लोगा बाब में सभी प्रदेशों के मुख्याले जिला मुख्याले और पंचायत तक होगा और सौपवित्र नदियों में अठल जीके अस्थी विसरजन का कारिक्रम होगा इसका कल हरीद्वार में होगा उसके बाद फिर सो अस्थी विसरजन कारिक्रमों में पार्टी के सभी नेता देश के कोने कोने से सभी गणवानने लोग, सभी दलो के लोग, सारजोनिक जीवन के सभी लोग इस अपुरुनिय शती के करण एक शोक लहर में हैं कारिक्रमों की दृष्टी से कई विशे मीडिया में चल रहे हैं तो इस प्रश्चता आपके बीच में रहे हैं उसके लिए मैने जानकरी दी है अभी केरल के बाड के विशे में हमारी पार्टी के राश्ट्य महामंत्री श्री मुलीधर राजी आपको सभी करेंगे अच्टेर अच्टिया अच्टिया एफरेंजे लिए प्रिया प्रिया फ्रिया फ्रेश्ट इसाइशने के रला यह रे लुटतर पूला है लोग फो फ्रेली च्टिया लिए the reports and the information coming from Kerala making the whole nation about the situation and about the tragedy everybody said in the last this is the kind of flood which has not happened for the last 90 years so the damage to properties and to the human lives is very heavy honorable home minister shri rajna singhji had visited on 12th august now yesterday night honorable prime minister shri narendra modiji has gone to kerala central moment under the leadership of modiji first rajnaji had declared the assistance of the central government 100 crores now honorable prime minister has declared another 500 crores apart from that the rescue operations from the army and the allied forces also timely and they have taken all measures which has helped the state administration to a great extent under private and the honorable prime minister has declared certain other things financial assistance to deceased persons in the families and also the injured persons and he also has appeal to the insurance companies both in the case of agriculture and crops and also in the case of human lives companies should expedite and accelerate the compensation so as to help the families and the national highway authority is also directed that to take immediate measures to repair the highways and so that the transport facilities can be restored BJP is with the people of Kerala in this hour of crisis and this hour of the time of devastation we are completely with the people of Kerala and our party units all over the country have started collecting the materials food medicines clothings and other essential items which are required now all over the country our party state units have convened the meetings and they are collecting the materials and taking the help from the people and we are going to send this to Kerala for this rescue and rehabilitation purposes some states neighboring states Karnataka Tamil Nadu and other nearby states they have also planned from the party side to send the doctors teams now it is very important to restore the facilities and the support systems party workers from all units they are going to visit every household to take part in this help and rehabilitation measures we are going to there in Kerala itself more than 5,000 initiatives have been started by various organizations and different people within that BJP and also from the like-minded organizations more than 200 initiatives have already been started these initiatives will be increased as the floods recede we will be going and we will be helping and party and leadership and the cadres are completely and seriously involved in this undertaking and the details will be circulated to you how various states are going to take up this initiative and how various materials will be collected and how those things will be reaching to Kerala and in Kerala party unit at the state level and at the district levels they also have prepared their plans and we are also helping them in taking these items to the people of Kerala in the nuke and corner of Kerala state Thank you Mr.A. Thank you For the Ноe Mr.Narini Mr.Dr. ran Mr.R Ephraim Mr. male अपराद यूं हुआ है कि सुबह से जिस प्रकार हम टीवी के माध्यम से देख रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी के पंजाब इकाई के मंत्री श्री नवजोत कुमार सिद्धू आज पाकिस्तान गए वहां के प्रधान मंत्री के स्वेरिंग इन सेरेमनी में इम्रान जी के स्व जेनरल कमर जावेद बाजवा के साथ गले मिलने का कारिक्रम भी किया और उसके पस्चात पी ओ के अर्थात पाक उक्यूपाइड काश्मीर के प्रेसिडेंट मशूद खान के बगल में बैठे ये साधारन बात नहीं है बिकाउस मिस्टर सिद्दू इस नोट इंडिविज्वर वो एक व्यक्ति नहीं है वह इस देश के एक पाटी के नाकेवल अधिकारी है अपी तू सरकार के मंत्री भी है पंजाब में कॉंग्रेस की सरकार है और उसके मंत्री भी तो स्वभाविक रूप से यह एक सधारन विशय नहीं है और इसे प्रत्यक हिंदूस्तानी ने बड़े गंभीरता के साथ लिया है और कुछ गंभीर सवाल कॉंग्रेस पार्टी के और बनते हैं पहली बात है आपको जानकारी दे दें कि गले मिलने के पस्चात ये जो बैठने का प्रोटोकॉल था उसमें सिद्दू जी को पीओके के प्रेसिडंट मसूद खान के बगल में नहीं बैठना था पहले अलग-अलग बैठाया गया था मसूद खान साब पीछे बैठे थे उनको पीछे से लाके सिद्दू जी के बगल में बैठाया गया ये क्यों किया गया सिद्दू जी मना कर सकते थे उन्हें पता है कि जिस व्यक्ति के बगल में मैं बैठा हूँ वो पीओके के राष्ट्रपती है तथा कथित मैं कहूंगा तथा कथित राश्टरपती जो हिस्सा हमारे देश का है आप जानते हैं there was a resolution passed by the parliament of this country and this is a very serious issue आप उनके बगल में बैठे हैं आप मना नहीं करते हैं आपको तुरंट उठके मना करना था कि मैं इनके बगल में नहीं बैठूंगा अनाय अबजेक्ट जो कि उन्होंने किया नहीं दूसरी बात आप पाकिस्तान के आर्मी चीफ बाजवा साहब के साथ गले मिलते हैं वो और भी जगन्या पराद है जनरल बाजवा is known for the fact that in fact because of his interventions इंडिया has seen deaths of innocent multiple deaths of innocent हमने देखा है भारत वर्ष में जो सहादत होती है चंद दिनों पहले हमने देखा किस प्रकार हमारे आर्मी के जवान वो शहीद होते हैं उनकी कुर्बानी होती है और जब उनकी चिताएं जलती है उनकी पत्नी अपने छोटे से बच्चे के साथ बिलक कर तिरंगे को अपने च्छाती से चिप्टा कर किस प्रकार रो रही होती है क्या आपको वो दृष्य याद नहीं आया सिद्धु साहब जब आप पाकिस्तान के आर्मी चीफ से गले मिल रहे थे वो गुनेहगार है भारत वर्ष में आतंकवाद को बढ़ावा देने के लिए जो लोग गुनेहगार हैं गुनेहगारों से गले लगने से पहले आपको 125 हिंदुस्तानियों की छवी आपके आँखों के सामने होनी चाहिए थी अपके आँखों के सामने होनी चाहिए थी It is too much of a coincidence that we have yet another Congress leader in the same fray in the same fray in the sense I would like to remind you of 13th November 2015 when we had Salman Khurshid one of the former ministers and diplomats और Congress Party के बड़े दिगजनेता के Salman Khurshid वो पाकिस्तान जाते हैं और पाकिस्तान में एक समिनार में कहते हैं कि मोदी जी शांती नहीं चाहते हैं पाकिस्तान के साथ पाकिस्तान के प्रदान मंत्री शांती की कामना करते हैं और हिंदुस्तान जो है वो कहीं न कहीं शांती के आड़े आ रहा है और जो पाकिस्तान आतंकवादियों के खिलाफ काम कर रहा है उसके लिए पाकिस्तान को बढ़ाई देनी चाहिए ये सलमान खुर्शीत जी का 13 नवंबर 2015 का स्टेट्मेंट पाकिस्तान का है उसके दो दिन बाद 17 नवंबर 2015 और ये सधारन मनी नहीं है ये सिरो मनी है पूरा कॉंग्रेस पार्टी की मनी शंकर एयर इतने बड़े नेता वो जाके आपको पता है किस प्रकार से पाकिस्तान में एक साक्षाथकार देते हुए कहते हैं मोदी की सरकार को हटानी होगी गिरानी होगी मोदी की सरकार को हाल फिलहाल में 21 जून 2018 को गुलाम नभी आजाद जी he provides one more headline for Pakistan and some more oxygen to Pakistan by saying that when the Indian army tries to neutralize terrorists it hardly kills one terrorist and eliminates 20 civilians वो कहते हैं मारने तो जाते हैं आतंकवादियों को मारते हैं और इंडियन आर्मी 20 सिविलियन को मार देती है यह इंडियन आर्मी जो है कही न कहीं यह मानव अधिकारों का उलंगन कर रही है the next day we find headlines in Pakistan उसके एक दिन बाद 22 जून 2018 को साइफुद्दीन सोज कहते हैं I stand with Parvez Musharraf कश्मीर needs independence कि मैं Parvez Musharraf जी के साथ खड़ा हूँ और कश्मीर को independence चाहिए और उसके चन्द दिनों बाद 18 अगस्ट 2018 अर्थात आज नवजोज सिंग सिद्दू इस सिंगिंग पियन्स देर इन पाकिस्तान हगिं दियार्मी चीफ और सिटिंग विद प्योगे प्रेसिदेंट सो कॉल प्रेसिदेंट प्योगे हुम वी डूंट रिकनाईज आज नवजोज सिंग सिद्दू जी यह भी कह रहे थे अभी चंद मिन पहले उन्होंने प्रेस कॉन्फेर्ण्स किया पाकिस्तान को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि अगर मेरे रोम रोम से भी सहस्त्रो जुबान निकल आए और वो सब भी मिलके पाकिस्तान को धन्यवाद देने लगे तब भी मैं पाकिस्तान को धन्यवाद नहीं दे पाऊंगा किस चीज़ के लिए धन्यवाद हमारे यहां आतंकवाद भेजने के लिए धन्यवाद हमारे यहां निर्दोश सिविलियन्स को मारने के लिए धन्यवाद हमारे यहां आर्मी के जवानों का शहादत के लिए धन्यवाल हमारे यहाँ आर्मी के जवान जब उनकी शहादत होती है उनकी पतनिया उनकी माएं उनके बच्चे उनके पिता जिस प्रकार बिलक बिलक कर रोते हैं और पूरे देश में जिस प्रकार का मातम का माहूल होता है उसके लिए धन्यवाल राहुल जी जब इस देश में सर्जिकल स्ट्राइक होता है आप साक्षी मांगते हैं आप एविडेंस मांगते हैं आप सबूत मांगते हैं आप कहते हैं आपके प्रवक्ता कहते हैं संजे निरुपम कहते हैं कि DGMO जो है डिरेक्टर जेनरल मिलिटरी ऑपरेशन वो जूटा है वो साक्षी दे तभी हम मानेंगे सर्जिकल स्ट्राइक हुआ और वहां आप ही के प्रवक्ता आप ही के मंत्री जाके जेनरल बाजवा के साथ आर्मी चीफ पाकिस्तान से गले मिलक कर कहते हैं कि बाजवा साहब ने कहा अब हम शांती चाहते हैं उनको तो आपने विश्वास कर लिया हमारे आर्मी चीफ को विश्वास नहीं करते तुरंद पाकिस्तान के आर्मी चीफ को विश्वास करके गले लग लिया हमारे आर्मी के चीफ सडक के गुंडे संदीब दिख्षित जी ने जो आपके पूर्व सांसद रहें 12 जून 2017 को जिस प्रकार की भद्धी टिपणी की और कहा कि हमारे इंडिया के आर्मी के चीफ सडक के गुंडों की तरह बात करते हैं हमारे आर्मी के चीफ सडक के गुंडे उनके आर्मी के चीफ को सहस्त्रो रोम छिद्रों से धन्यवाद देना है और उनसे गले लगना है वहरे कॉंग्रेस बीजेपी आरेसेस और हिंदू ये सब आतंकवादी याद रखिए बीजेपी और आरेसेस के लिए भी 2013 में उनके अधिरेशन में खड़े होकर हमें जिस प् सिंदे जीने की ये टरुरिस्ट कैम्प चलाते हैं इस प्रकार की भदी बातों का प्रयोग किया था और हिंदू आतंकवाद के शब्द का गठन किया था हम सब को वहरे आतंकवादी और जो आतंकवाद को बढ़ावा देता है उससे गले लगना कमाल की कॉंग्रेस पार्ट उसके बाद अगले ही दिन एलिटी का सर्टिफिकेशन आया था कि घुलाम नभी अजाद जी के ओपीनियन के साथ हम खड़े और आज गली मिलने का कारेक्रम चल रहा है राहूल जी आपसे दो टूक सवाल है और हम बिलकुल वी आर वेरी सीरियस अन इस इशू हम चाहते हैं पर्मीशन लिया था डिड्यू ग्रांट पर्मीशन और इडिड्यू नॉट ग्रांट पर्मीशन क्या आपने पर्मीशन दिया था सवाल नंबर एक सवाल नंबर दो राहुल जी क्या आप सिद्दू जी के इन वक्तव्यों से और इन व्यवहारों से सहमत है अगर सहमत है तो इसका जवाब दे क्यों सहमत है अगर सहमत नहीं है तो what is the action that you are taking against Mr. सिद्दू क्या आप ततकाल वो हिंदुस्तान के धर्ती में कदम रखने से पहले आप उनको बर्खास्त करेंगे या नहीं करेंगे इन दोनों प्रशनों का we want a clear cut it's not we in the sense the Bharati Janta Party we in the sense we the people of India want a clear cut answer from you Mr. Rahul Gandhi whether will you suspend Mr. Navjot Singh Siddu before he steps in India and whether Mr. Siddu took your permission before leaving for Pakistan किसी ने क्वा खूब कहा था मेरे आने से पहले मेरे एक मित्र ने कहा घर को जब घर ही न समझेंगे मेरे घर वाले घर को जब घर ही न समझेंगे मेरे घर वाले तब तो कुछ रोज में आ जाएंगे बाहर वाले अगर हमारे घरवाले ही, हमारे नागरिक ही, भले कितने भी पॉलिटिकल वैमनस्यता क्यों न हो, this is an ideological fight मगर आप जाके वहाँ गले लगेंगे, आप जाके वहाँ P.O.K के प्रेसिडेंट तथा कथित प्रेसिडेंट के साथ बैठ जाएंगे क्या ये उचित है, ये 125 करोड भारतिय जन्ता पार्टी उसके बाद आती है, भारतिय जन्ता पहले आती है, भारतिय जन्ता राहुल गांदी से पूछ रही है, धन्यवाद साइड इसका प्रस नहीं होगा, ये से रहे हैं, साइड आती है, जब आप वीजा के लिए अपलाई करते हैं, क्या किसी भी कारण से वीजा को रिजक्ट किया जाता है, आप कहते हैं, आप वहां मित्रवत जा रहे हैं, मगर गले लगना, ये तो आपके विवेक पे था, किस जिसके बगल में बैठ रहे हैं, अबजेक्शन रेस करना, ये तो आपके विवेक पे था, आपने अपने विवेक को तौला क्योंकि ये आपका अकेले का विवेक नहीं है, आपके ऊपर 125 करोड हिंदुस्तानियों की निगाह है, इसलिए विवेक कहीन होकर काम करना, वह किस मंत्राले के अधीन नहीं आता है, वह आपके पार्टी की विचारधारा और आपके ह्रदय में रहता है, वह अभी चार दिन पहले हमने देखा कि तालकटुरा स्टेडियम में राहूल जी भाशन कर रहे थे, उसी समय उनके माइक्रोफोन का माइक का अर्थाद शॉट सर्कि माइक बंद करा दी, ये राहूल जी की समझे है, शॉट सर्किट होके माइक बंद हो जाता है, तो उसमें भी उनको अमिट शाह जी की हान और अमिट शाह जी नजर आते हैं, कहीं न कहीं राजनेतिक हतासा है, परफॉर्म नहीं कर पाने के लिए, इस दिए फ्रस्टेशन अ नन-performance. आपने उपर विश्वास थे. दिखिये, इस इस इए हाई टेबल अफ बारती जंता परटी, न त अपर देफ्मेंट. अमिए का हाई टेबल नहीं है. एक बात बड़े इस पर्ष टूप से में बता दू. समवाद, नूतन सरकार फ्रमेशन हुआ है पाकिस्तान में. किस प्रकार समवाद होगा, किस प्रकार विशय आगे बढ़ेगा, this is not the concern of the spokesperson. I am too small a person to comment on issues of such importance and sensitivity. इसके लिए आप M.E.A. ही उचित फोरम है, जो इसको ब्रीफ करेगी. किन्तु, किन्तु, हाँ, किन्तु, मैं किन्तु तबाब बता रहा हूँ. किन्तु, जब नवजोज सिंग सिध्धू जाकर आर्मी चीफ से गले मिलते हैं, एक बड़ा संदेश जाता है, ये चोटी बात नहीं है. जब आप P.O.K. के साथ बैठते हैं, मुझे प्रेसिडंट कहने में कष्ट हो रहा है, उसके साथ आप बैठते हैं, तो ये एक संदेश जाता है, जो आपके विवेक पे निर्भर करता है. क्या स्टेप लेना है, क्या स्टेप नहीं लेना है, आप वहां मौझूद थे और आप कहते हैं, हर रोम छिदर समय पाकिस्तान को धन्यवाद देता हूँ. और आप दूसरे इसी स्वास में कहते हैं, मैं यहां पॉलिटीशन के नाते नहीं, पॉलिटीशन के नाते आया हूँ. दोनों चीज़े एक साथ कैसी हो सकती है. आप देखिए वेवार्ट जब हमारे यहां जो भी वेक्ति रहता है, आप हमेशा देखिए, मैंने आपको एक फैरिस्त गिनवाई, मनी शंकर अईयर से लेके, सल्मान कुर्शीद से लेके, गुलाम नभी अजाद से लेके, साइफो दिन सोज से लेके, सबकी आपको पूरा एक फैरिस्त गिनवाई. आप बताईए, हमारे यहां से कभी किसी ने पाकिस्तान को ऑक्सिजन दिया है, सीना ठोक के हम में से हर कोई कह सकता है, कि हम में से किसी ने भी भारत के खिलाफ तनिक भर भी नहीं बोला है, या कभी बोलेगा नहीं. अटल जी ने सिखाया, मोदी जी ने सिखाया है हमें, कि हमेशा देश पहले, एराष्टर पहले है, है पार्टी उसके बाद में हैं सेल्फ लास्ट में हमेशा ये लक्षमन रेखा खूदने का काम कॉंग्रेस पार्टी के लोग करते हैं और एक बात हम लोग कह दे अभी चंद मिनुटों बाद सायद कॉंग्रेस पार्टी कहेंगी ये तो वेक्तिगत विचार था अब देन दान सरे इस कोंगरेस कपिल सिबस्वन वेक्तिगत गुलाम नभी अजाद वेक्तिगत से फुदीन सोज वेक्तिगत मनी शंकर अइः वेक्तिगत गुला वेक्तिगत वुला सब लोग लुग क्तिगत है तो हुई तो हूँ इस कॉंड एस अली राहूल-Gandhi Couglas is कर Lageय rice said, ring the various initiatives which I already stated. State, Katrina, our legislatures and even the state governments led by BJP, all these are going to undertake different initiatives. Now, you all know, the 12th Honorable Home Minister had visited Kerala, and Atollji's health was not good, and the Honorable Prime Minister was here, and immediately after yesterday's funeral, he went to Kerala. No the party, state units are having serious internal planning sessions and by evening we will circulate all details. But definitely party, as I stated already, entire party, BJP, all over the country, is with in this hour of tragedy, in this hour of devastation and the worst ever crisis we are with the people of Kerala they should not feel alone in this so this is the statement which I have given all details we will circulate yeah I have to men a Joe yeah, when I get a LG K NIDHAN KEY OPSERPAY JOKAR KRAMA HEN ONI KKO JAN KARI DENI KEY LEAVE AAP KO EMPRESSY SAWARTA KKO SAMBODHEIT KIA KANZI A G क्या होना चाहिए उसका उत्तर मैंने दिया है मगर यह बताइए पी एम तो बी कंपेट यह बताइए पी एम जा आदे एक्विविलेंट करते हैं आदे एक्विविलेंट जाते हैं और गले मिलते हैं वहाँ पर जाके जिन लोगों से शायद नहीं मिलना चाहिए मैं विवेक पे छोड़ता हूँ जनता सवाल पूछती है तो क्या प्राइम मिनिस्टर इनको इक्वल किया करके देखा जा सकता है अगर जाके किस प्रकार विवहार करना देश हित में ये तो आपके हाद में है कि जो भी विवहार हूँ वहां करे वो देश के 125 करोड जनता देख रही है समझ रही है और उस पर सवाल पूछे आप में से कोई भी हम में से हम और आपको बंदू है हम में से कोई भी एक दूसरे से पूछे कि क्या आर्मी चीफ को जिस प्रकार गले लगाया गया उसका संदेश ठीक जाता है क्या पीओके के तथा कथित राष्ट्रपथी के साथ बैठ कर एक जगा अपना मंच अपना स्थान साजह करना उचीत है क्या संदेश जाता है पूरे विश्व में और जिस प्रकार का धन्यवाद प्रस्ताव पाकिस्तान को दिया गया है वो अभी हम देख तैंक्यू क्या है